वैश्विक महामारी कोरोना से निपटने के लिए इसकी वैक्सीन बनाने के प्रयास किए जा रहे हैं। वैक्सीन बनाने के लिए वायरस के तमाम लक्षणों पर शोध किए जा रहे हैं। दुनिया भर की तमाम एजेंसियों ने कोरोना की जीनोम के बारे में भी जानकारी जुटाई है और जो जानकारी सामने आ रही है वो थोड़ी हैरान कर देने वाली है। दुनिया भर के बासठ देशों से आए इस वायरस के 5300 जीनोम्स को देखा जाए तो इनकी रिसर्च चौंकाने वाली है। रिसर्च के मुताबिक कोरोना अपने अंदर कई बदलाव कर रहा है ताकि वो इंसानी शरीर में खुद को आसानी से छुपा सके। कोरोना के अंदर 27 तरीके की प्रोटीन मौजूद है, वहीं पाँच हज़ार तीन सौ उनपचास जीनोम सीक्वेंस कोरोना में अब तक हुए शोध में सामने आए हैं। ये शोध बासठ देशों में किए गए हैं, वहीं 503 जीनोम सीक्वेंस अकेले भारत में ही सामने आए हैं। इनमें से तिरपन जीनोम सीक्वेंस की जानकारी भारत ने दुनिया को दे दी है और बाकी 450 सीक्वेंस पर भारतीय वैज्ञानिक काम कर रहे हैं और जानकारी जुटाने की कोशिश की जा रही है। जीनोम सीक्वेंस क्या है ये भी जान लीजिए। कोरोना वायरस उनतीस हज़ार नौ सौ तीन न्यूक्लियोटाइड यानी कि जैविक पदार्थ की न्यूक्लियस बेस से बना हुआ है। कोरोना में एक तरीके का सेंसर है जिन्हें स्पाइक प्रोटीन कहते हैं। ये कोरोना का मूल ढांचा है और अपने इसी ढांचे के अंदर कोरोना लगातार बदलाव कर रहा है। इसे इस तरह समझा जा सकता है कि जैसे किसी बने हुए मकान की बाहरी सतह सेम है, लेकिन इसके अंदर के इंटीरियर में बदलाव किया जा सकता है। लंदन के school of hygiene and tropical medicine की माने तो उनका कहना है कि म्यूटेशन के कारण कोरोना की विशेषता में आए बदलाव पर अभी अध्ययन चल रहा है। कोरोना के दो बड़े म्यूटेशन पर अभी सबकी निगाह लगी हुई है। ये दोनों म्यूटेशन एस प्रोटीन से संबंधित है और एस प्रोटीन की वजह से ही कोरोना इंसान की कोशिकाओं के एस ई टू और T M P R S S two से चिपक जाते हैं। एस ई टू को ज़्यादा आसानी से कोरोना वायरस हमला करता है और वैज्ञानिकों द्वारा इसी कड़ी को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। एक जीनोम में अब तक सात सौ अट्ठासी एस सी टू में अब तक सात सौ अट्ठासी जीनोम देखे गए हैं, जबकि दूसरे म्यूटेशन को बत्तीस जीनोम सीक्वेंस में देखा गया है। जहां तक भारत पाँच सौ तीस सीक्वेंस ढूंढ चुका है और उनमें से तिरपन की जानकारी भी जुटा चुका है, वहीं और भी जानकारियां जुटाने की कोशिश की जा रही है। वहीं वैज्ञानिकों की माने तो कोविड नाइन्टीन के वायरस का मूल स्वरूप अभी वही है, लेकिन ये अंदेशा जताया जा रहा है कि जीनोम के सीक्वेंस की संख्या दस हज़ार के पार जा सकती है। वहीं जहां दुनिया भर के वैज्ञानिक इसका वैक्सीन बनाने में नज़र बनाए हुए हैं। उनकी नज़र इस प्रोटीन पर टिकी हुई है क्योंकि अपने ताकतवर स्पाइक के कारण ही कोरोना वायरस चिपक जाता है और कोरोना वायरस की फैमिली के कारण ही साल 2002 में जहां सार्स जैसी बीमारी फैली थी, लेकिन उसके स्पाइक इतने ताकतवर नहीं थे। इसलिए वैज्ञानिक कोविड 19 की स्पाइक की ताकत को खत्म कर देना चाहते हैं ताकि कोरोना वायरस एक मामूली वायरस बनकर रह जाए। दुनिया भर के तमाम देश कोरोना वायरस पर अध्ययन कर रहे हैं। हर रोज तरह तरह की रिसर्च की जा रही है, वैक्सीन बनाने की कोशिशें की जा रही हैं और कोरोना को हराने का संभव और कोरोना को हराने का हर संभव प्रयास किया जा रहा है। अब ये मेहनत क्या रंग लाती है, ये तो वक्त ही बताएगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.